हेलो फ्रेंड्स, सो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं orderlist के बारे में। ओके, तो सपोज करो आपके वेबसाइट में आपको दिखाना है कि लिस्ट करो, लिस्ट ऑफ गेम्स। ओके, आपको इस तरीके का डेटा दिखाना हो तो यदि आप लिस्ट ऑफ गेम्स को दिखाना चाहते हो एंड चाहते हो कि इस तरीके का डेटा है, नंबर वन पे चाहे आए क्रिकेट, ओके, नंबर टू पे आए फुटबॉल, ओके, एज सो ऑन। इस तरीके का आप डेटा यदि आप अपने वेबसाइट में दिखाना चाहते हो तो आप orderlist का यूज कर सकते हो। ओके, अच्छा, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था अनऑर्डर लिस्ट। ओके, इन दोनों में डिफरेंस क्या है कि unordered list and order list में बस डिफरेंस ये है कि जो orderlist है इसके पास एक टाइप नाम का attribute होता है। ओके, इससे ये डिफाइन होता है कि हमारा जो लिस्टिंग है ये किस तरीके से शो होगा। यदि मैं यहाँ पे टाइप में दे देता हूँ वन, तो हमारा जो लिस्टिंग है वन टू इस फॉर्मेट में शो होगा। यदि मैं यहाँ पे दे देता हूँ ये, तो हमारा जो लिस्टिंग है a b c, यानी कि अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेटिकली ये लिस्टिंग हमारा शो होगा। ओके, चलिए code करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने index dot H T M L पहले से बना रखा है एंड यहाँ पे सबसे पहले मैं करूँगा एक ol tag क्रिएट करूँगा। O L stand for unordered list. Okay, okay ji, and यहाँ पे सिंपली लिस्टिंग करनी है तो सिंपली मैं लिखूँगा एल आई एंड इसकी मैं हेडिंग दे देता हूँ कि हमारा जो लिस्टिंग है किस पर्पज़ के लिए है। तो मैं यहाँ पे एक पी टैग दे देता हूँ एंड इसमें मैं लिख देता हूँ list of games. Okay, and यहाँ पे मैं दो तीन गेम्स के नाम लिख देता हूँ। मैं लिख देता हूँ क्रिकेट एंड एक और एल आई क्रिएट कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे क्रिकेट हो गया। यहाँ पे मैं कर देता हूँ कबड्डी एंड यहाँ पे मैं कर देता हूँ हॉकी एंड लास्ट में मैं कर देता हूँ फुटबॉल। ओके, आउटपुट देख लेते हैं कि अभी तक हमने जो क्रिएट किया है उससे क्या हमारा आउटपुट दिख रहा है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारा जो अब लिस्टिंग हो रही है ये नंबरिंग के साथ में हो रही है। मैं जितने डेटा ऐड करता जाऊँगा ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमारी नंबरिंग ऑटोमेटिकली बढ़ती जाएगी। ओके, इसमें हमारे पास एक attribute होता है टाइप नाम का। ओके, यहाँ पे एक टाइप नाम का attribute होता है, सिंपली लिखूँगा टाइप एंड यहाँ पे मैं जो भी टाइप बताऊँगा उसी के अनुसार हमारा लिस्टिंग होगा। मैं यहाँ पे कैपिटल ए कर देता हूँ, तो पहले सबसे पहले मैं नंबर वन कर देता हूँ। ओके, इससे क्या होगा कि हमारा जो लिस्टिंग होगा ये नंबरिंग के थ्रू होगा, यानी कि एक दो तीन चार इस तरीके से होगा, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट यही हो रहा था। तो अभी आपको कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जो टाइप attribute की डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है ये वन ही होता है, यानी कि आप ये टाइप attribute नहीं भी लगाओगे तो जो आपका ये कंटेंट शो होगा ये नंबरिंग के थ्रू होगा। ओके, चलिए इसमें मैं चाहता हूँ कि अल्फ़ाबेटिकली हमारा लिस्टिंग हो, तो सिंपली मैं यहाँ पे कैपिटल ए प्रेस करूँगा तो अब जो हमारा लिस्टिंग होगा ये कैपिटल ए के थ्रू होगा। Okay, capital A B C इस तरीके से हमारा लिस्टिंग दिखेगा। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये हमारा अब कैपिटल में लिस्टिंग हो रही है। सिमिलरली यदि मैं इसको स्मॉल ए कर देता हूँ तो इसकी लिस्टिंग जो होगी अब स्मॉल अल्फ़ाबेटिक लेटर से स्टार्ट होगा। आप यहाँ पे देख सकते हो। इसी तरीके से और भी होते हैं, मैं यहाँ पे दे देता हूँ कैपिटल आई। इससे क्या होगा कि हमारा जो लिस्टिंग होगा ये अपर रोमन केस में होगा। ओके, पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये अपर केस में हो रहा है रोमन लेटर में। सिमिलरली यदि मैं इसको स्मॉल आई यहाँ पे ऐड करता हूँ, टाइप की वैल्यू देता हूँ, तो हमारी जो लिस्टिंग होगी स्मॉल केस में होगी रोमन में। ओके, सो आप यहाँ पे देख सकते हो कि इस तरीके से हम जो लिस्टिंग है वो किस तरीके से लिस्टिंग होगी, हम टाइप attribute के थ्रू उसको हम चेंज कर सकते हैं। ओके, और यही डिफरेंस है O L and U L tag में कि जो ol tag है उसके पास टाइप attribute होती है एंड जो O L U L tag है अनऑर्डर लिस्ट उसके पास टाइप attribute नहीं होती है। ओके, बस यही मेजर डिफरेंस आप याद रखना, चूँकि ये इंटरव्यू में काफ़ी टाइम पूछा जाता है कि O L and U L में क्या डिफरेंस है। तो ओ एल जो है उसके पास टाइप attribute होता है एंड जो यू एल है उसके पास कोई attribute नहीं होता है। ओके, सो आई होप कि आपको ओ एल attribute समझ में आया होगा, ओ एल जो टैग है वो समझ में आया होगा एंड उसके साथ में टाइप attribute भी समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.